Hello guys, welcome back to solution Mitra. So आज का क्वेश्चन हमारा कुछ इस प्रकार से है। हमें क्या करना है, ए और बी जो पॉइंट है इनके बीच में इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस फाइंड करना है। तो देखिए जी, हमारा जो तुल्य प्रतिरोध होगा ए बी के बीच में वो क्या होगा। तो सबसे पहले आप आइए, सबसे पहले हम क्या करते हैं, जो ए से एम है हमारा ए एम पॉइंट, इनके बीच में तुल्य प्रतिरोध देखते हैं। तो जब मैं ए से एन चलूँगा और एन से एम चलूँगा तो यहाँ पे देखिए ए से एन और एन से एम, तो ये तीन ओम और ये तीन, तीन ओम, ये दोनों क्या हैं, हमारे सीरीज़ में है। तो जब भी हमारे सीरीज़ में हमारे प्रतिरोध रहेंगे इस प्रकार से, ये सीरीज़ में जब हमारे प्रतिरोध रहते हैं, ये सपोज ये आर वन है और ये आर टू है, ये हमारा एक्स वाई पॉइंट है, सब एक्स था ये वाई था, तो वाई एक्स के बीच में जो equivalent resistance Y R Y X हो जाता है, ये कितना हो जाता है, सीधे सीधे क्या हो जाता है, हमारा रेजिस्टेंस जुड़ जाते हैं। और जब हमारे पैरेलल में रहेंगे, यहाँ पे मैं वो भी बता देता हूँ, पैरेलल में जैसे इस प्रकार से ये, ये हमारे एक दूसरे के पैरेलल हो गए, ये हमारे रेजिस्टेंस भी इस प्रकार से पैरेलल लगे हुए हैं दो पॉइंट के बीच में, ये फिर से एक्स और ये वाई है, तो अभी ये आर एक्स वाई के बीच में जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस हो जाएगा, सपोज ये आर वन था, ये आर टू था, अभी क्या हो जाएगा, तो ये हो जाता है one by R X Y हो जाता है हमारा, वो होता है हमारा one by R one plus one by R two. आप इसको थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करोगे तो ये हमारा आर एक्स वाई कितना मिल जाएगा हमें, ये मिल जाएगा हमारा R one into R two divided by R one plus R two. तीन होंगे तो फिर क्या हो जाएगा, R one into R two plus R three divided by R one into R two plus R two into R three plus R three into R four. मतलब कॉन्सेप्ट वही रहता है, one by R equivalent equal to क्या हो जाता है, जितने भी पैरेलल में लगे होंगे one by R one, one by R two plus one by R three plus dot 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 dot, अगर आर एन प्रतिरोध रहते तो plus one by R N तक जुड़ जाते। तो इस प्रकार से हमारे पास जो हमारे सीरीज रहते हैं और पैरेलल रहते हैं उनका जो हमें इक्विवेलेंट फाइंड करना होता है उस प्रकार से हम फाइंड करते हैं। अब यहाँ पे आते हैं जब हम, तो ए से एन में जाएगा, एन से एम में जाएगा, तो ए से एन में जो एन से एम में, ये दोनों कैसे हैं, ये हमारे सीरीज़ में है। तो सीरीज़ में अभी देखो हमने क्या किया था, सीधे सीधे जोड़ दिया था। तो ए से एम के बीच में क्या हो जाएगा, इन दोनों का इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा, तीन धन तीन क्या हो जाएगा, छः हो जाएगा इनका इक्विवेलेंट। और अब ये देखो ए से एम पॉइंट के बीच में ये तो छः हो गया इधर वाला और ये छः इधर से हो गया, तो ये छः और छः क्या है, ये दोनों क्या हो जाएंगे, हमारे पैरेलल में हो जाएंगे। तो इनका इक्विवेलेंट कितना हो जाएगा, ए से एम पॉइंट के बीच में अगर मैं टोटल देखना चाहूँ आर ए टू एम, वो कितना हो जाएगा मेरा, छः ओम इनका हो गया, तीन और तीन छः और छः ये हो गया, दोनों किस में है, सीरीज़ में है ए से एम के बीच में, सॉरी अभी ए से एम के बीच में ये एक पैरेलल हो गया इसके, तो हमारा कितना हो जाएगा, छः और छः पैरेलल हो जाएंगे, तो छः चक्का छत्तीस, क्योंकि A R one into R two divided by R one plus R two यानी छः धन छः कितना हो जाएगा? बारह। तो बारह धन चौबीस, बारह तीन छत्तीस, तीन ओम हो गया। आर ए से एम के बीच में कितना हो गया? तीन ओम हो गया ये। अब ये पूरा का पूरा तीन ओम है, ये इतना हमने सॉल्व किया। थोड़ा सा मोटा माटा देखा जाए, ये इस प्रकार से इतना सॉल्व कर चुका हूँ। तो इनका इक्विवेलेंट तीन ओम आ चुका है। अब ये तीन ओम जो है, ये हमारा फिर से देखिए, जो ए से एम और एम से एल, ये तीन ओम जो इनका इक्विवेलेंट है, ये इस तीन ओम के साथ तो सीरीज़ में है। और जब मैं इसको और इसको सीरीज़ में जोड़ के बताऊँगा कितना है तो ये दोनों के दोनों इसके साथ किसमें है, पैरेलल में है, इस वाले सिक्स ओम के साथ। तो कितना हो जाएगा फिर से मेरे को आर ए एल कितना हो जाएगा मेरे पे, आर ए से एल के बीच में कितना हो जाएगा टोटल। ये यहाँ पे तीन ओम है इनका इक्विवेलेंट, तो तीन ओम धन ये तीन ओम सीरीज में हो गए, तीन और तीन छः, तो छः और ये छः किसमें हो गया, पैरेलल में हो गए। तो फिर से इनका भी कितना हो जाएगा, छः जगह छत्तीस बड़े बारह, तीन ओम इनका इक्विवेलेंट आ गया। कहाँ से कहाँ तक आ चुका है अब इक्विवेलेंट, अब आ चुका है मेरा इक्विवेलेंट यहाँ तक का इक्विवेलेंट आ चुका है, ए से लेके एल तक का। तो कितना आ गया जी हमारा आर ए से एल, तीन ओम आ चुका है। अब ये पूरा का पूरा तीन ओम है समझ लो। अब तीन ओम और ये तीन ओम ऐसे में, ये क्या है, सीरीज में हो गए। और जो ये सीरीज में है इनका जो इक्विवेलेंट होगा वो इस सिक्स ओम के साथ फिर से पैरेलल में है। तो ये तीन ओम इनका पूरा हो गया, तीन ओम और तीन ओम ये फिर से छः ओम हो गया। इस छः ओम और ये छः ओम पैरेलल में हो गए, तो फिर से इनका भी क्या आ जाएगा, आर ए से एल, आर ए से के, इस टाइम ए से के, ये भी कितना आ जाएगा मेरा, ये भी मेरा फिर से कितना आ गया, तीन ओम आ गया। अब यहाँ से यहाँ तक का इक्विवेलेंट फाइंड कर चुका हूँ मैं, ए से लेके के तक का कितना आ चुका है, ये तीन ओम आ रहा है। अब ये तीन ओम फिर ये से तीन ओम, ये दोनों किसमें हो गए हमारे, सीरीज में हो गए, तो तीन और तीन हो गया छः। अब ए से बी, बी के बीच में देख लो, ये एक तो छः ओम हो गया यहाँ से यहाँ, क्योंकि इन सबका इक्विवेलेंट करके अभी सिक्स ओम निकाल चुका हूँ मैं। ए से आर ए से के तक हमने देखा ना कितना तीन ओम था, ये तीन ओम और ये तीन ओम पैरेलल सीरीज में हो गए, तीन और तीन कितना हो गया, छः हो गया। अब ये छः जो है ये इस तीन के क्या है, पैरेलल में है, तो आर ए से बी फाइनली कितना हो जाएगा हमारा, तीन, तीन और तीन छः इनका हो गया, तो छः into R one into R two, छः इंटू कितना हो जाएगा ये जिसके पैरेलल में है, ये तीन ओम के पैरेलल में है, तो छः इंटू तीन डिवाइडेड बाई छः प्लस तीन कितना हो जाएगा, अठारह बटे नौ, अठारह बटे नौ कितना हो जाएगा, दो ओम। तो फाइनली जो आर ए से बी के बीच में आया, ए से बी के बीच में आया, वो कितना आया, दो ओम आया। और कौन, कौन किस किस प्रकार से हमारा क्या क्या लॉजिक लगा, आपने देखा कि आ, हमने किस प्रकार से सीरीज वाले सीरीज में जोड़े और किस प्रकार से पैरेलल वाले पैरेलल पैरेलल में जोड़े, और फाइनली आर ए से बी के बीच में जो इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस है वो फाइंड किया। आई होप आपको वीडियो समझ में आई होगी, कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें और अपने काम में व्यस्त रहें। धन्यवाद।